इंसानी कान हिस्सी अज़ा हैं जो हमारे सर के दोनों तरफ वाक़े होते हैं। ये दो अहम काम अंजाम देते हैं। एक, आवाज़ का पता लगाना। दो, तवाज़ुन बरकरार रखना। समझने के लिए कान को तीन हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक, बैरूनी हिस्सा। दो, दरमियानी हिस्सा। तीन, अंदरूनी हिस्सा। बैरूनी कान। बैरूनी कान कार्टिलेज और जल्द से बना होता है। ये आवाज़ को जमा करता है और आगे भेजता है। इसे ऑरिकल या पिन ना कहते हैं, जो कि कान का नज़र आने वाला हिस्सा है। ये एक कीप के तौर पर काम करता है जो आवाज़ को कान की गहराई तक ले जाता है। ईयर कनाल, इसको auditory canal भी कहते हैं, जो कि तकरीबन दो अशारिया पाँच सेंटीमीटर लंबी होती है, जो आवाज़ की लहरों के लिए गुजरने का रास्ता और एम्पलीफायर का काम करता है। ये एक ट्यूब है जो बैरूनी कान से दरमियानी कान तक जाती है। इसके अंदर बाल और सबेशस ग्लैंड्स होते हैं। इन ग्लैंड्स से सेरुमेन नामी रतूबत, जिसे आम ज़बान में वैक्स कहते हैं, खारिज होती है। ये रतूबत धूल मिट्टी और बैक्टीरिया को आगे जाने नहीं देता। Ear drum यानी कान का पर्दा, जिसे tympanic membrane भी कहा जाता है। ये टिश्यू की एक बारीक परत है जो बैरूनी कान को दरमियानी कान से अलग करती है। जब आवाज़ की लहरें इससे टकराती हैं तो वो इसमें वाइब्रेशन पैदा करती है, जो आगे जाकर दरमियाने कान में मौजूद ossicles को मुंतकिल होती हैं। इनर ईयर, ये कान का आखिरी हिस्सा है। ये मुंदरिजा ज़ैल हिस्सों पर मुश्तमिल है। Eustachian tube, bony labyrinth, semi circular canal, cochlea, auditory nerves. Middle ear, दरमियानी कान तीन छोटी हड्डियों या ossicles की एक सीरीज पर मुश्तमिल है, जिनके नाम ये हैं। एक, हथौड़े की शक्ल वाला malleus. दो, अहरन की शक्ल वाला incus. तीन, रुकाब की शक्ल वाला stapes. ये तीनों कान के पर्दे से साउंड वाइब्रेशन को अंदरूनी कान में मुंतकिल करते हैं। Eustachian tube, ये कान और गले के दरमियान एक सुराख है जो माहौल के दबाव में अचानक तब्दीली के दौरान ear drum के दोनों अतराफ के दबाव को बराबर करता है। मिसाल के तौर पर जब हवाई जहाज़ टेक ऑफ करता है या लैंड करता है।
बोनी लेबरंथ ये समात और तवाज़ुन के एहसास के लिए ज़िम्मेदार है। इसकी पेचीदा शक्ल की वजह से इसे ये नाम दिया गया है। ये मुंदरिजा ज़ैल हिस्सों से बना है। Semi circular canal, cochlea, auditory nerves. Semi circular canal ये सयाल मादे से भरे तीन लूप्स हैं जो तवाज़ुन बरकरार रखने में हमारी मदद करते हैं। ये सर की पोजीशन और हरकत में तब्दीलियों का पता लगाते हैं। हर कनाल का एक सूजा हुआ सर एम्प्यूला कहलाता है। इस अलावा इसमें दो झिल्ली वाली थैलियाँ होती हैं, जिन्हें उट्रिकल और सिकल कहा जाता है। काकलिया ये घुंघे की शक्ल का सुनने वाला हिस्सा है। ये सयाल मादों से भरे तीन चैम्बरों से बना होता है जिनके नाम ये हैं: स्काला वेस्टिब्यूली, स्काला मीडिया, स्काला टेम्पानी। दरमियानी चैम्बर में ऑर्गन्स ऑफ कॉटी होते हैं। इनमें Mechanoreceptors होते हैं जिन्हें hair cells कहा जाता है। hair cells ये काकलिया के दरमियानी चैम्बर में ऑर्गन्स ऑफ कॉटी के अंदर मुनज़्ज़म कतारों में होते हैं। ये खलिए ossicles से पैदा होने वाली सौती लहरों के जवाब में हिलते हैं और auditory nerves को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स भेजते हैं। ये बहुत नाजुक होते हैं। ज़्यादा अरसा तक तेज़ आवाज़ और शोर इन खुलियों को तबाह कर देती है। एक बार तबाह होने के बाद वो दोबारा पैदा नहीं होते हैं, जिसकी वजह से समात को मुस्तकिल नुकसान होता है।
auditory nerves ये नर्व्स काकलिया से दिमाग तक चलती हैं। ये साउंड वाइब्रेशन को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में तब्दील करके दिमाग तक ले जाती हैं। हम आवाज़ को किस तरह सुनते हैं?
सबसे पहले पिन्ना आवाज़ की लहरों को जमा करता है, फिर ये लहरें हवा की नाली से गुजरती हैं और ear drum से टकराती हैं, जिससे इसमें इरताश यानी वाइब्रेशन पैदा होता है। ये वाइब्रेशन ossicles की तीन हड्डियों malleus, incus और stapes की सीरीज़ को एक एक करके हिलाती है। ये हड्डियां साउंड वाइब्रेशन को मज़ीद बढ़ा देती हैं। ossicles सीरीज़ की आखिरी हड्डी यानी stapes की oval window cochlea से कनेक्टेड होती है। ये साउंड वाइब्रेशन काकलिया के अंदर सयाल मादा जिसे endolymph कहते हैं में लहरें पैदा करती है। ये लहरें काकलिया के अंदर hair cells को आगे पीछे हरकत देना शुरू कर देती हैं, जिससे उसकी जड़ों में एक केमिकल पैदा होता है जिसे न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। ये केमिकल auditory nerves से मुंसलिक होते हैं, जो इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में तब्दील कर देते हैं। ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स auditory nerves के ज़रिए दिमाग तक जाते हैं, जहां इसकी तशरीह होती है।
अब तक के लिए इतना ही। Thanks for watching.